अगर आपको ENTPC previous year all shift के question paper अगर चाहिए तो नीचे link description में दी हुए है वहाँ से जाकर आप download कर सकते हैं साती वापर group D, RPA PSI और RPA constable इन सभी के question paper है previous year के all shift के आप जाके download कर सकते हैं link नीचे description में दी हुए है तो चले ही शुरू करते हैं आजकी वीडियो आजकी वीडियो में आप सुब के लिए बहुत बड़ी खुशकबरी है RPF constable की तरफ से अभी फीर से जो है कुछ ग्रूपों के लिए second list जारी हो चुकी है तो चले ही देख लेते हैं तो वीडियो को last तक देखते हैं रूडियो को कई भी skip मत किजें तभी आपको पूरा वीडियो समझाएगा तो देखें आपको सबसे पहले क्या करना है जो की अपना browser open कर लेना है browser open करने के बाद यहाँ पर आपको rpf constable जो है सर्च करना है जैसे आप सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का page आ जाएगा जहाँ पर आपको जो है rpf constable की official site ड्यान रखे constable.rpf जो यहाँ पर ORG वाली site है ORG वाली ही site आपको open करनी है जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का page open हो जाएगा जो की railway का rpf का official page है अब देख सकते हैं यहाँ पर जो की railway recruitment for the post of constable constable rpf 01-2018 तो अगर आपको यहाँ पर ntpc, group d या चाहे railway, rpf एसा इन सभी के previous year के all shift के question paper चाहिए तो link नीचे description में दीवे वहाँ से जाकर आप download कर सकते हैं जिसमें आपको railway का exam pattern और सब कुछ पता चल जाएगा कुछ question उसी से भी repeat हो जाते हैं तो जरूर से download करें और अपने preparation को अच call letter for second round यहाँ से आप अपना second round का जो call letter है वो download कर सकते हैं और यहाँ पर आपको लिखा है दिखार जो की यहाँ पर लिखा हुआ है candidate shortlisted for second round of pat, pmt और document reflection तो इस पर आपको click करना है तो जैसे आप इस पर click करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का page open हो जाएगा तो यहाँ और देख सकते हैं select to group view shortlisted candidate for pt, pmt तो दिखिए यहाँ पर group b, sathie group e और group f इन सभी की second list जारी कर दी गई है तो दिखिए यहाँ पर जो है group f पर आप जैसी click करेंगे या जो भी आपका group है जैसी click करेंगे तो आपके सामने दिखिए जो यहाँ पर selected candidate है जिनकी second list आई हुई उनका pt 9th meko होगा तो ध्यान रखे 9th meko आपका pt है और यहाँ पर जो है total candidate जो की लिए गए है group f में उस 70 candidate जो है यहाँ पर second round के लिए बुलाए गए है second list में तो वीडियो कर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, subscribe कीजिए, अन्दोस्त के साथ शेयर कीजिए उसी तरह य यहाँ पर group E भी है, इन तीनों group की जो second list है यहाँ से आप download कर सकते हैं और आपको NTPC, railway group D, इन सबी के अगर question paper चाहिए तो आप नीचे link description में दियो है, वहाँ से जाकर download कर सकते हैं, तो दिखिए आपको उसमें all ship के question मिलेंगे, जिससे आपको railway किस तरह exam pattern follow करते हैं, वह दोस्ते के साथ share कीजिए, चले मिलते हैं, नेक्स टूडियो में तब तक के लिए, bye